आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक ऐसे व्यक्तित्व के साथ, आज एक ऐसी पर्सनालिटी के साथ मिल रहे हैं जो पूरे देश में आंसर राइटिंग के लिए जाने जाते हैं। Sir doctor B N Mishra हमारे बीच में हैं, जो पूरे देश ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में एक ख्याति प्राप्त विद्वान के रूप में जाने जाते हैं। सर को अभी बहुत जल्दी ही ब्रिटेन के संसद में प्रशंसित किया गया, वहाँ पुरस्कृत किया गया और सर पूरी दुनिया में अनेक देशों में लेक्चर लेने के लिए जाते हैं। कनाडा में भी, अमेरिका में भी, ऑस्ट्रेलिया में भी, ब्रिटेन में भी, फ्रांस में, बहुत सारे देशों में। और सर बहुत ही लंबे समय से सिविल सेवा के प्रशिक्षण से जुड़े रहे हैं। सिविल सेवा में सर ने लगभग पाँच दशकों तक जो है विद्यार्थियों का मार्गदर्शन किया है और सर के मार्गदर्शन से अनेक अधिकारी आज भारत के अनेक राज्यों में अपनी सेवाएँ दे रहे हैं। वैसे सर मूलतः दिल्ली विश्वविद्यालय के पूर्व प्रोफेसर रह चुके हैं और दिल्ली विश्वविद्यालय में अनेक कीर्तिमान सर के नाम से जो है जाना जाता है। दिल्ली विश्वविद्यालय की अनेक जो है उपलब्धियाँ सर के माध्यम से जानी जाती हैं। इसके अलावा सर मसूरी जो अ, सिविल सेवा के विद्यार्थियों के प्रशिक्षण की जहाँ से प्रशिक्षण दिया जाता है सर वहाँ भी मार्गदर्शक रहे हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात जो हम लोगों के काम की है, बीपीएससी सिक्सटी सेवन्थ और सिक्सटी एट्थ मेंस की परीक्षा में कैसे एक अच्छा उत्तर लिखा जाए, कैसे एक अच्छा आंसर बनाया जाए ताकि हम जो कुछ भी लिखें उस पे बेहतर से बेहतर अंक प्राप्त हो और आप भविष्य में एसडीएम बने, डिप्टी एसपी बने और अपने जो है लेखन के माध्यम से अपनी सफलता को प्राप्त कर सकें। देखिए, हमारा ज्ञान तभी महत्वपूर्ण होता है जब हम उसको सफलता में बदल सकें और मेंस में हमारी सफलता का मुख्य आधार हमारी लेखन शैली है। जब आप एक अच्छा उत्तर लिखना जान जाएँगे, एक ठोस उत्तर लिखना जान जाएँगे, तो निश्चित रूप से आपकी किस्मत पलटेगी और आपका भविष्य बदलेगा और आपको अपने महान देश को सेवा देने का अवसर प्राप्त होगा। बिहार वैसे भी बहादुरों की भूमि है, इतिहास बदलने वालों की भूमि है और आप सभी भविष्य में प्रशासक बनकर के न केवल बिहार का के भविष्य का बदलाव करेंगे बल्कि बिहार के माध्यम से हमारे महान देश भारत का वैभव बढ़ाएँगे। कभी मगध साम्राज्य का गौरव आप सभी लोग परिचित है, कभी मगध साम्राज्य के नाम से पूरे भारत को जाना जाता था। कई लोग कहते हैं कि भारत का नाम मगध कर दिया जाए क्योंकि वो चाणक्य के और चंद्रगुप्त मौर्य के जानते हैं वैभव और उनके पराक्रम से परिचित हैं। तो आप लोग बहुत अच्छा करें, हम अपनी बात बहुत संक्षिप्त में कहना चाहते हैं, इसलिए सर का आज हम लोगों ने मार्गदर्शन प्राप्त करने का निर्णय लिया है। सर के पास बहुत कम समय होता है और सर का ये विशेष स्नेह रहा है SPACE IAS ACADEMY के लिए कि सर पिछले 18 वर्षों से लगातार हम लोगों का मार्गदर्शन कर रहे हैं और चूंकि सर हमारे गार्जियन की तरह हैं, इसलिए हम लोगों को ये अवसर प्राप्त हो जाता है। सामान्यतः सर सामान्यतः कहीं नहीं जाते हैं, सामान्यतः कोई बुलाता है तो सर वहां पर अपना मार्गदर्शन नहीं देते हैं। ये तो सर का विशेष आशीर्वाद कहा जाएगा, विशेष स्नेह कहा जाएगा कि SPACE IAS ACADEMY को सर अपने संस्था की तरह मानते हैं और हमें भी अपने, अपने जो है, अ, स्नेह से हमेशा जानते हैं, अवसर देते रहते हैं। तो मैं चाहूंगा सर, चूंकि सर का इतना लंबा अनुभव रहा है, मैं चाहूंगा सर से कि सर एक बेहतर आंसर कैसे लिखा जा सकता है, इस संबंध में अपने कुछ विचार रखें। साथ में बच्चों के बीच में ये भ्रांति है कि बहुत क्वेश्चन को बहुत घुमा फिरा के लिखा जाए, बहुत ज्यादा पॉइंट्स लिखे जाएं, बहुत ज्यादा कंटेंट लिखा जाए, तब शायद अच्छी रैंक आएगी, जबकि ऐसा सामान्यतः नहीं है। लेकिन चूंकि सर के माध्यम से हम सारी बात को सुनना चाहते हैं, इसलिए सर से बात करते हैं। सर, कैसे एक बेहतर आंसर होना चाहिए?
देखिए, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया कि जैसे जीएस की बात आपने की, जीएस ऐसा विषय है जिसमें नीति के अनुसार ठोस उत्तर देना होता है कि नीति क्या है, नियम क्या है।
जी।
मैं आपको एक उदाहरण बताता हूँ। एक फार्मासिस्ट किसी अस्पताल में काम कर रहा है, दवाइयाँ दे रहा है। घर से खबर आई कि उसका बेटा बीमार है। अब वो फार्मासिस्ट का मन खराब हो गया, उसने देखा कि जो बीमारी की दवाई वो जानता है, उसने दवाई ली और घर जाके अपने बच्चे को दे दी। बाद में वो दवाई कम पाई की पकड़ा गया, वो उस पर एक्शन हुआ कि बोले आप दवाई क्यों ले गए, आपको तो सजा मिलेगी। तो अब सवाल यह है कि जीएस का सिद्धांत क्या कहता है। वो फार्मासिस्ट अगर वो दवाई ले जाते समय उसको रजिस्टर में रिकॉर्ड कर दिया कि ये दवाई मैंने अपने लिए अपने बच्चे के लिए इशू की, तो वो जीएस में पास हो गया, उसने वो बात खोल दी और वो सजा से बच जाएगा। अगर उसने रजिस्टर में नहीं लिखा तो समझ लीजिए उसने वो दवाई की चोरी की, नाजायज रूप से दवाई ले गया, उसको सजा मिली। तो मैं आपसे संकेत ये कर रहा था कि जीएस ऐसा विषय है जिसमें ठोस लॉजिकल जो कारण है वो खोजे जाते हैं। प्रशासक को ये ध्यान रखना होता है कि ये आदमी दिमाग से ईमानदार था या नहीं था। अगर वो दिमाग से ईमानदार है, उसने रजिस्टर में दवाई का नाम लिख दिया और अपने दस्तखत किए कि मैंने ली, तो वो आदमी दंड से मुक्त हो जाएगा। जीएस में और कई पेचीदा सवाल आते हैं, समझे? बहुत तरीके के जीएस के सवाल। प्रशासक को नैतिकता का और कानून का और जो स्थापित नियम है किसी संस्था के, उनका अनुपालन कराना बहुत आवश्यक होता है। और उनका अनुपालन कर्मचारी के मस्तिष्क में विद्यमान होना चाहिए। मस्तिष्क में अगर विद्यमान है तो वो कहीं ना कहीं लिखित में भी आएगा। तो उत्तर देते समय ये बात ज़रूर खोज के ज़रूर आपको लिखनी है कि वो आदमी मानसिक रूप से ईमानदार था या ईमानदार नहीं था। उसका कारण आपने खोज लिया, रजिस्टर में है, आदमी ईमानदार था, मैं ईमानदार इसलिए गया। तो ठोस बात क्या है? जीएस परीक्षा है मनुष्य के निर्णय लेने की जो सही शक्ति है।
बहुत अच्छी बात।
समझ गए ना कि वो निर्णय इस तरीके के बहुत सी बड़ी समस्याएँ आती हैं जीएस में। जीएस बड़ा प्रैक्टिकल विषय है। जीएस कोई वैसे विवेचना का काम नहीं है। जीएस में ठोस चीज़ पकड़ के उसका उत्तर देना हो। हो सकता है एक ही पॉइंट जो है वो काम का हो। जैसे मैंने कहा ना कि उसमें उत्तर ही आया कि इसने ये दवाई का नाम रजिस्टर में लिखा और अपने नाम में वो दवाई इशू कराई थी। आपको हंड्रेड परसेंट मिलेंगे। देखिए जीएस कुल मिला के मैथमेटिकल है। दो और दो कितने होते हैं? बोले जी साढ़े तीन या साढ़े चार होते गलत। आप सीधा उत्तर है कि चार होते हैं।
चार होते।
नंबर आपके हंड्रेड परसेंट। तो ये ऐसा विषय है कि हंड्रेड परसेंट नंबर देने वाला। तो मैं तो विद्यार्थियों को बिल्कुल
चाहे आप हिस्ट्री हिस्ट्री के बारे में लिख रहे हो या इंडियन पॉलिटी, भारतीय राज्य व्यवस्था के बारे में लिख रहे हो, इंटरनेशनल रिलेशन, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के बारे में परिचर्चा कर रहे हो, या ज्योग्राफी, भूगोल के बारे में, या Economy, अर्थव्यवस्था के बारे में, Science and Technology, हर मामले में सर का कहना है कि जीएस में जो हम लिखते हैं वो मैथमेटिक्स के आधार पर क्वेश्चन को एग्जामिनर देखता है और दो प्लस दो मिलकर के चार ही होना चाहिए, अर्थात इधर उधर बहुत घुमाने की जरूरत नहीं है, ठोस उत्तर देने की जरूरत है, टू द पॉइंट उत्तर देने की जरूरत है और बहुत ही प्रिसाइज करके अपनी बात कहने की जरूरत है, क्योंकि एग्जामिनर के पास फालतू बात सुनने का समय नहीं होता। जी सर, सर बताते रहेंगे, बाकी सर बताएँगे।
हाँ हाँ। देखिए, मैं आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण बात बता रहा हूँ कि प्रशासक को हमेशा सतर्क रहना चाहिए, समझे? अगर सतर्क नहीं है तो व्यवस्था गड़बड़ हो जाएगी। अब आप कहेंगे सतर्क का मतलब क्या है? देखिए, आप एक ज़िले में अधिकारी हैं, आपके पास एक ऑफिस है, ऑफिस में निरे लोग आते हैं। आपने जो लोग आते हैं उनके बारे में कोई रिकॉर्ड है? कौन आया, कौन गया, क्यों आया, उसका मतलब क्या था? तो इस चीज़ को सही ढंग से चलाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? आप अपने कर्मचारियों से पूछेंगे कि भाई कौन आया था, क्या काम था। आपके पास सतर्कता का एक ढंग है। ढंग जानते क्या? आप एक ऐसा रजिस्टर रखवा दीजिए जिसमें हर आने वाले का रिकॉर्ड, कौन था, उसका पता क्या था, उसका फ़ोन नंबर क्या था और उसका आने का पर्पज क्या था, किस टाइम आया वो, किस टाइम गया। फिर एक और बात, जिस काम से आया था वो काम उसका पूरा हुआ या नहीं हुआ, कितना हुआ, कितने प्रतिशत रह गया काम, पूरा रिकॉर्ड। आजकल लोग रजिस्टर रख देते हैं, उसमें रिकॉर्ड ही नहीं करते। आपको क्या करना है, वो रजिस्टर मंगवा लेना है और देखना है कि दिन में कितने आदमी, और सही कॉलम आपको बना दें। ये मैं बता रहा हूँ सतर्क सतर्क होने के उदाहरण हैं। इससे प्रशासन में बड़ा लाभ होता है। ऐसी बड़ी छोटी छोटी बातें आती हैं। एक आदमी जो है लंच के टाइम में उसने नाश्ता किया और अपने ऑफिस से चला गया। एक से डेढ़ बजे लंच होता आधे घंटे का, वो चार बजे आया और साढ़े चार बजे दफ्तर में हाजिरी लगा के चला गया। अब सवाल ये है कि सरकार का कितना नुकसान हो रहा है इसमें, हमारे देश में या किसी भी देश में। अगर इस तरीके की चीज़ें चल रही हैं तो जानते हैं आजकल क्या हो गया, आपको कोई निरीक्षक बना सकते हैं, उस ऑफिस में अपना एक विश्वास पात्र आदमी रख सकते हैं कि वो इस सब का रिकॉर्ड रखे। और आजकल तो बड़ी आसान चीज़ हो गई, जानते हैं क्या, कैमरा लगा दिया, उसमें आने का जाने का सबका रिकॉर्ड रहेगा। ये तो आधुनिक पद्धति है। तो मैं कह ही रहा था कि सतर्क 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 होने की व्यवस्था, जीएस क्या करता है कि प्रशासन को सही ढंग से चलाने का ढंग क्या है, वो बात निकाल कर आता है कि आपने उसका कोई निरीक्षक रखा।
सबसे बड़ी बात ये, हर ऑफिस में आपका एक आदमी निरीक्षक होना चाहिए। अगर निरीक्षक नहीं है तो आप सतर्क नहीं, आप खुद तो पीछे डोलेंगे नहीं, हर एक के पीछे कहाँ जाएंगे? अधिकारी कोई अपने कमरा छोड़ के बाहर जाएगा?
अर्थात हर प्रश्न में आपको फोकस रहना है, फोकस रहते हुए आंसर को लिखना है, पॉइंट को भी जानते उसी क्रम में सजाना है। सर का सर उसी चीज पे फोकस कर रहे हैं कि भाई आंसर में एकदम फोकस रहना, जीएस में यही चीज ध्यान रखना है।
तो ये चीज़ें बड़ी महत्वपूर्ण हैं। अनेक तरीके के सवाल आते हैं जीएस में, अनेक समस्याएं आती हैं, उन समस्याओं को व्यवहारिक रूप में हल करने की क्षमता वो दिखाई देनी चाहिए। आप उत्तर देते समय ये दिखाएं कि इस समस्या को समझने और इसका सलूशन, इसका कैसे निराकरण हो, वो आपके पास था। तो आपको जीएस में मैंने कहा ना, दो और दो चार, हंड्रेड परसेंट नंबर मिलते हैं। ये कुछ टेक्निक है, हम आपको और विस्तार से बताएंगे। ये बड़ी
सर एक चीज जानना चाहते हैं बच्चे कि क्वेश्चन को जब शुरू किया जाए तो इंट्रोडक्शन को कैसे किया जाए, इंट्रोडक्शन में कितने कितना परसेंट शब्दों का प्रयोग किया जाए, कंक्लूजन कितना परसेंट होना चाहिए, मेन बॉडी की कितने कितना परसेंट होना चाहिए।
हाँ बहुत बढ़िया। देखिए, आप आपने पूछा इंट्रोडक्शन की बात। इंट्रोडक्शन बनावटी की जरूरत नहीं है। इंट्रोडक्शन में समस्या का विवेचन कर देना चाहिए। इंट्रोडक्शन में क्या है? समस्या का, कि हमने ये समस्या है, अब वो समस्या, उसका निदान, उसका जो है ढंग क्या होगा, इसका व्यक्ति और समाज पर क्या प्रभाव है, उसका मूल्यांकन आपको करना है। तो इंट्रोडक्शन क्या होगा? समस्या का विवेचन। समस्या ये है, इस समस्या में ये कठिनाई है, ये सलूशन है, ऐसा करना।
अर्थात जो क्वेश्चन है उसका सेंट्रल पॉइंट होना चाहिए, और कंक्लूजन और कंक्लूजन
सेंट्रल पॉइंट। बनावटी इंट्रोडक्शन नहीं रखना।
जी
बनावटी इंट्रोडक्शन जो है हानिकर है। इंट्रोडक्शन की जगह क्या रखना है? समस्या का विवेचन। तो इंट्रोडक्शन नहीं, उसको हम क्या कहेंगे? समस्या का विवेचन कहेंगे, क्योंकि वो उसी के आधार पर उसका एक्शन होगा। कोई और फालतू इंट्रोडक्शन रखने की जरूरत नहीं है। फालतू इंट्रोडक्शन रखना नुकसानदायक है, नहीं करना चाहिए। क्यों? परीक्षक के दिमाग पर उसका प्रभाव गलत पड़ता है। परीक्षक सोचता है ये इस समस्या को टालना चाहता है, तो टालू उत्तर कभी नहीं देना है। ध्यान रखिएगा, जीएस में टालू उत्तर कभी भी नहीं देना। अपनी ओर से कोई बात शामिल करने की जरूरत नहीं है। समस्या, समस्या के कारण और समस्या का निदान, इस तरीके से करना चाहिए। इस तरह बड़ी गंभीर समस्याएं आती हैं, बहुत गंभीर समस्याएं आती हैं।
आजकल जैसे आपको बताएं, एक बहुत बड़ा कार्यक्रम भारत सरकार ने स्वच्छता का कार्यक्रम कि भाई दफ्तर में और सब जगह स्वच्छ वातावरण होना चाहिए। एक क्लर्क के पास डस्टबिन रखा हुआ, उसमें अपने रद्दी कागज़, कूड़े कागज़ डालता। तो जो रद्दी कागज़ कहाँ डालने चाहिए? डस्टबिन में डालने चाहिए। अब उसकी मेज़ के पास कुछ टुकड़े कागज़ों के पड़े हुए, कोई रुमाल भी पड़ा हुआ और वो, और आप कहीं अचानक निरीक्षण में पहुंच गए। तो आपने देखा कि भैया जब डस्टबिन रखा हुआ है तो डस्टबिन की उपयोग क्यों नहीं किया गया? बात बड़ी छोटी है, तो आप उसको निदान कर सकते हैं कि इसका डस्टबिन में ही कूड़ा जाना चाहिए। तो आप समस्या बताएंगे कि अमुक व्यक्ति के पास ये ये था और स्वच्छता का ऐसे ऐसे वो ध्यान नहीं रखा गया। तो मूल समस्या को देखना है, उसमें कोई टालू इधर उधर का काम नहीं। मूल समस्या सीधी है कि वो कूड़ा जो है वो डस्टबिन में डाला जाना चाहिए। और आपने उत्तर दिया कि गलती कहाँ है कि डस्टबिन में कूड़ा न डालकर कूड़ा बाहर डाला गया, समझे? और इसके नियम है, इसकी सजा है, इसका कानून है कि स्वच्छता को कोई मेंटेन नहीं करता तो उसको क्या सजा मिलेगी, या अगर उसने स्वच्छता का ध्यान रखा, धोखे से क्यों कोई और कर गया, और कर गया तो क्या उसका कैमरे में फोटो आया? तो ये चीज़ें समझ की हैं और उसी चीज़ को कहना चाहिए जो उससे संबंधित है। फालतू चीज़ कोई इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं होती है ना। ऐसी बहुत सी समस्या है। और मैं आपको विश्वास से कहता हूँ कि जीएस वो विषय है, लोगों को बड़ा साधारण लगता है और सावधानी से काम नहीं करते। अगर जरा सी सावधानी से काम किया जाए तो इसमें अंक प्रतिशत बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है। मैंने आपसे कहा ना, अगर आपका अंक का प्रतिशत बढ़ जाए तो आप सर्विसेज में बढ़िया जगह आपकी पोस्टिंग होगी और ज़्यादा आपका सिलेक्शन अच्छी जगह हो जाएगा। तो ये कुछ टेक्निक की बातें मैं आपसे कर रहा था। आपने अच्छा किया कि जीएस के, जीएस का थोड़ा विषय और व्यापक है, हम उसकी ज़्यादा बड़ी व्याख्या नहीं कर रहे। हमने दो चार छोटे छोटे पॉइंट्स आपके सामने रखे जिनमें आपको उत्तर डायरेक्ट देना चाहिए, समझे? उसका निदान डायरेक्ट देना चाहिए। और कहीं पर दंड बनता है तो दंड बनने का कारण स्पष्ट रूप से घोषित करना चाहिए, यहाँ पर ये चीज़ बनती। और दंड से बचने की कोई उसमें गुंजाइश है उसका संकेत करें। जैसे मैंने कहा ना वो दवाई के बारे में कि वो उस केमिस्ट ने क्या किया था, फार्मासिस्ट ने, कि दवाई को उसमें रजिस्टर में लिख दिया था, साफ उसने बता दिया कि मैं ये दवाई ले जा रहा हूँ। स्पष्ट है, उसकी दिमाग की ईमानदारी उसके इस क्रिया से सिद्ध होती है।
आपके नंबर हंड्रेड परसेंट, आपने सही उत्तर दिया और सही उसकी खोज की। तो ऐसी बहुत सी समस्या है। जीएस बड़ा महत्वपूर्ण विषय है। कई लोग इसको बहुत हल्के ढंग से लेते हैं, कभी भी हल्के ढंग से नहीं लेना। जीएस ऐसा विषय है, ज़्यादा से ज़्यादा नंबर देने वाला विषय है। और इसमें और आपको बताएंगे तरकीबें कि किन किन परिस्थितियों में, क्या क्या स्थितियों में कैसे हम व्यवहारिक होकर जीएस में और ज़्यादा से ज़्यादा अंक प्राप्त करें, है ना। इससे हम अपना और लाभ होगा आपको। बहुत धन्यवाद, आपने हमारी बात सुनी और आपको और बताएंगे, क्योंकि मैं आपसे संकेत कर रहा था कि अंधाधुंध होकर कभी उत्तर नहीं दो। उत्तर हमेशा सुविचारित, सुविचार माने सही ढंग से विचार किया। जैसे मैंने कहा सही ढंग से विचार का मतलब क्या है कि आप उसकी सेलिएंट जो फीचर्स हैं, जो पॉइंट्स हैं, दस पॉइंट बनते हैं, आप सात आठ जितने पॉइंट्स हो वो ठोस पॉइंट दें। ठोस पॉइंट देने पर क्या होगा, परीक्षक आपको नंबर ठोस देगा। और आपने पॉइंट तो दिए नहीं और इधर उधर की बातें हाँकते रहे। आपने दो ही पॉइंट दिए, दस में से दो पॉइंट दिए, भाई दो पॉइंट के नंबर ले लो। समझ रहे हैं? ऐसी बड़ी बड़ी छिपी हुई बातें हैं जिससे कम मेहनत से भी आप परीक्षा में ज़्यादा अंक पा सकते हैं। कई लोग अपने को बड़ा विद्वान साबित करते हैं, मैं बड़ा ज्ञानी हूँ, बड़ी अच्छी भाषा लिख सकता हूँ, इधर उधर की इधर उधर की बातें करने को परीक्षा में नहीं जाना है। परीक्षा में जाना है दो और दो चार, टू दी पॉइंट, सीधा उत्तर देने की ये है। तो और चीज़ें हम व्याख्या करेंगे, समझाएंगे आपको। आज के लिए संक्षेप में इतनी बातें करी, आपने हमारी बात ध्यान से सुनी, बहुत धन्यवाद आपको। और आगे और आप बातें बताएंगे।